नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आलोक और आप देख रहे हैं alok sublimation tech, जिसमें हम आज आपके लिए लेके आए हैं। आप देख पा रहे होंगे कि ये ग्लास का मग है। ये देखिए, ये कांच का मैट वाला मग है। इसके ऊपर कैसे फ़ोटो प्रिंट करना है इसके बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। टाइम टेम्परेचर क्या होगा, प्रिंट आउट कैसे निकलेगा, साइज क्या होगा, ये सारी बातें हम इसके अंदर करने वाले हैं। क्या इसका प्रिंट मिरर निकलेगा या सीधा निकलेगा, ये सारी बातें इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। तो बने रहिए अंत तक, देखते रहिए alok sublimation tech. तो ये देखिए मेरे हाथ में जो है ये कांच का ग्लास जो है, ये ग्लास मतलब कांच का जो है मग है। इसके ऊपर हम लोग फ़ोटो प्रिंट करने वाले हैं। ये कैसे प्रिंट होगा ये देखिए, ये ट्रांसपेरेंट है। इसमें एक बार प्रिंट करेंगे आप, मतलब इस साइड से आप जैसे प्रिंट करते हैं प्रोसेस सेम वही रहेगा आपका, उस तरीके से हम लोग प्रिंट करेंगे। लेकिन ये दोनों तरफ ट्रांसपेरेंट टाइप का है, ये दोनों तरफ आपका फ़ोटो दिखेगा, अच्छा लुक इसमें आएगा। तो हम लोग इसको कैसे प्रिंट करेंगे इसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, ये दोनों भैया इस पर मैट थोड़ा सा इसमें टच करेंगे तो आपको मैट टाइप का लगेगा जो है ये ग्लास, लेकिन देखने में इसका हैंडल वगैरह आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लुक इस पर दिया गया है। ये देख सकते हैं फिनिशिंग बहुत बढ़िया है इसमें। अब प्रिंट भी उसी हिसाब से इसमें अच्छी क्वालिटी का प्रिंट आता है। तो आप लोग अच्छा इसका सेल कर सकते हैं, अच्छा ये बिकेगा मार्केट में, बिक भी रहा है इस समय। और आप लोग इसको बनाएं, इसीलिए मैं इस वीडियो को लेकर के आया हूं ताकि आप लोगों को थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि कैसे प्रिंट होगा ये। क्योंकि बहुत सारे लोग पूछते हैं पहली बार जैसे ही लेते हैं कि भैया ये इसमें प्रिंट कैसे आएगा, किस तरीके का प्रिंट होगा, अगर है आपके पास तो दिखाइए। तो इसलिए मुझे जो है ये वीडियो डालना पड़ रहा है। बहुत ही है कि सर मटेरियल कहाँ से मिलेगा, ये कहाँ पर प्रोडक्ट मिलेगा। तो मैं आपको बता दूं कि मेरा जो है इस वीडियो के अंदर नीचे जो है व्हाट्सअप नंबर इस पर चलता रहता है, फ्लैश होता रहता है, मैंने उसमें डाल दिया है। तो आप लोग जो है उस पर जा कर के आप हमको मैसेज कर सकते हैं अगर आपको ये कोई भी रॉ मटेरियल में चाहिए तो। अगर जो लोग इस बिज़नेस को स्टार्ट करना चाहते हैं, अभी नए हैं, उनके लिए भी मैं बता दूं कि वो लोग भी मशीन अगर चाहिए, प्रिंटर चाहिए, कुछ भी आपको चाहिए सब्लिमेशन से संबंधित, तो सब सारे मटेरियल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अगर आप हमारे यहाँ से लेंगे तो सपोर्ट आपका हमेशा फ्री में रहेगा। कोई भी आप मेरे नंबर पे, व्हाट्सअप नंबर पे आप लोग आ सकते हैं, वहाँ पर जो भी आपकी समस्या है वहाँ पर पूरा सपोर्ट किया जाएगा आप लोगों का।
तो ये आज हम लोग प्रिंट करने वाले हैं। इसी तरीके के हम नए नए प्रोडक्ट का वीडियो लेकर के हमेशा आता रहते हैं। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आप लोगों के लिए इस तरीके के नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो चलिए हम लोग पहले इसको डिज़ाइन कर लेते हैं, किस तरीके से डिज़ाइन इसका निकलेगा, प्रिंट आउट कैसे होगा, मिरर होगा कि डायरेक्ट सीधा निकलेगा। तो चलिए इसके बारे में हम लोग सिस्टम के ऊपर चलते हैं, वहाँ पर सीखते हैं किस तरीके से इसका प्रिंटिंग और डिज़ाइन होगा। जो मिशन का काम करते हैं उनके लिए तो ईजिली है, वो लोग कर सकते हैं। नॉर्मली उसी तरीके का प्रिंट है, ये नॉर्मल मशीन में होगा, मग मशीन में होगा, जिसमें हम लोग करते आए हैं। आप चाहें तो इसको जो है मल्टी फंक्शन, जो जिसमें जिनके पास ये वाली मशीन नहीं है उसमें भी कर सकती हैं आप इसको। मल्टी फंक्शन वाली मशीन में, थ्री डी सब्लिमेशन मशीन के अंदर भी आप लोग इसको ईजिली प्रिंट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग पहले इसको डिज़ाइन करके देखते हैं, सिस्टम के ऊपर चलते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हम लोग सिस्टम के ऊपर आ चुके हैं, जहां पर हम लोगों को यहां पर देखिए डिज़ाइन के लिए हम लोग सीखेंगे। यहां पर डिज़ाइन की बात करें तो हमने डिज़ाइन तैयार कर लिया है। मग जो नॉर्मल हम लोग प्रिंट करते हैं उसी साइज का है ये, आप साइज़ तो जानते हैं। यहाँ पर जो इसकी लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने जो यहाँ पर डिज़ाइन लिया है इसकी लंबाई जो है वो आठ इंच में है, चौड़ाई की बात करें तो तीन दशमलव चार इंच में है, जो कि नॉर्मली आप लोग प्रिंट करते आ रहे हैं उसी साइज में ये भी मग प्रिंट होगा आपका। तो ये देखिए मैंने डिज़ाइन को तैयार कर लिया है, यहाँ पर डिज़ाइन तैयार है आपके सामने देख रहे हैं। और ये मिरर प्रिंट निकलेगा, आपको बता दूँ, जैसे आप लोग मिरर प्रिंट निकालते आए हैं उसी तरीके से ये मिरर प्रिंट निकलेगा। तो ये देखिए हम लोगों ने इसको डिज़ाइन को तैयार कर लिया है, यहाँ पर केवल प्रिंट देना बाकी है। तो चलिए हम लोग इसको फटाफट ये दोस्तों प्रिंट आउट निकल चुका है हम लोगों का। अब हम लोग इसकी इजीली कटिंग कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग इसके ऊपर प्रिंट करते हैं, देखते हैं प्रिंट कैसा निकलता है। पहले हम लोग इसकी कटिंग कर लेते हैं। देखिए दोस्तों प्रिंट आउट हमारा निकल चुका है, जो कि हमने जो है सब्लिमेशन पेपर पर सब्लिमेशन इंक की सहायता से इस प्रिंट को निकाला है, जैसा कि आप लोग निकालते आए हैं। तो जो लोग नए हैं उनके लिए बता दूं कि सब्लिमेशन इंक की सहायता से सब्लिमेशन पेपर पे ही ये प्रिंट आपका निकलना है, नॉर्मल प्रिंटर से ये नहीं होगा आपका, तभी ये इस पर प्रिंट हो पाएगा। तो चलिए हम लोग फटाफट इसकी कटिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसको लगाते हैं आगे। ये देखिए हम लोगों ने इसकी कटिंग कर ली है। ये देखिए प्रिंट आउट हमारा कटिंग हो चुकी है इसकी। अब चलिए हम लोग इसको जो है इसके ऊपर लगाते हैं, उसके बाद हम लोग इसको प्रिंट करते हैं। तो ये देखिए मग मेरा तैयार है। चलिए इसको लगा करके हम लोग पहले देखते हैं, सब्लिमेशन टेप की सहायता से हम लोग इसको लगा देते हैं। ये देखिए मैंने इसके ऊपर जो है प्रिंट आउट को लगा दिया है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए यहाँ से आपको दिख रहा है, ये देखिए अंदर में भी आपका प्रिंट आपको दिख रहा होगा। अभी से देख रहे हैं कि ये ट्रांसपेरेंट है, चूँकि ग्लास है तो ऑलरेडी ट्रांसपेरेंट होता है ये। तो ये देख सकते हैं आपको यहाँ पर अंदर में दिखाई पड़ रहा है। तो हम लोग इसको प्रिंट करने वाले हैं, जो कि प्रिंटिंग के बाद इसी तरीके से आप लोगों को दिखाई पड़ेगा ये। तो आप लोग कस्टमर को इसको दिखा सकते हैं कि ये किस तरीके से आपका जो है अंदर से भी फ़ोटो आपका दिखेगा, बाहर से भी आपका फ़ोटो दिखेगा इस तरीके से। तो चलिए अब हम लोग इसको देर ना करते हुए इसको प्रिंट करते हैं। मशीन के ऊपर हम लोग चलते हैं, उसके बाद हम लोग टाइम और टेम्परेचर सेट करते हैं। तो हम लोग पहले मशीन को ऑन कर लेते हैं। ये देखिए टाइम और टेम्परेचर की बात करें तो इसमें जो सेटिंग होगी आपकी, ये देखिए टेम्परेचर होगा two ninety minimum temperature, three thirty maximum temperature और टाइमिंग जो होगी सेवेंटी टू सेकंड होगा यहाँ पर। ये देखिए दो सेकंड और मैं इसको बढ़ा दे रहा हूँ, सेवेंटी टू सेकंड हम लोग इसको रखेंगे। तो ये देखिए मैंने कर लिया है, ये सेट हो गया है हमारा मशीन, ये सेट हो चुकी है, मशीन हीट होने लगी है, आप देख सकते हैं। ये मशीन हीट हो जाए उसके बाद हम लोग इसको प्रिंट। ये देखिए मशीन हीट होने वाली है, टू नाइन्टी मैंने डाला था, यहाँ पर देखिए बीप की आवाज़ आने वाली है। ये देखिए हो चुकी है, मशीन रेडी हो चुकी है। अब हम लोग जो है इस मग को इसके अंदर लगाने वाले हैं। तो ये देखिए ये आपका मग जो है आपको दिख रहा है, ये कंप्लीट है, इसको हम लोग इसके अंदर डालने वाले हैं। तो ये आप देख सकते हैं, इसको मैं इस तरीके से लगा दूंगा, इस तरीके से। उसके बाद फिर आराम से इसको जो है हम लोग प्रेस कर देंगे जैसे कि करते हैं। ज़्यादा इस पर दबाव नहीं देंगे, चूँकि ये कांच का है, इसलिए आप लोगों को ध्यान देना होगा कि इस पर ज़्यादा प्रेशर ना रहे। थोड़ा सा टाइम बढ़ जाएगा, लेकिन जो है ये मैट है तो आराम से इसको आप प्रिंट कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसको जो है इस तरीके से प्रेस कर दिया मशीन को, और ये इसको लास्ट वाली बटन हम लोग प्रेस कर देंगे। ये देखिए माइनस में हो रहा है पहले, चूँकि मग ठंडा होता है इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा इसको। मग ठंडा हुआ था इसलिए आपको थोड़ा सा टाइम बढ़ेगा। यहाँ देखिए माइनस में जा रहा है ये, फिर उसके बाद ये प्लस में होगा आपका। तो चलिए ये देखते हैं, स्टार्ट हो गया है प्रिंटिंग होना। ये आप देख सकते हैं अंदर के भाग को यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये इजली आपको प्रिंट दिखाई पड़ रहा है, चूँकि ये ऑलरेडी पहले से भी आपको इस पर दिख रहा था, ये ग्लास है तो इस तरीके से दिखेगा ही। तो प्रिंट होने के बाद भी ये अंदर में दिखेगा, इस चीज़ को मैं आप लोगों को बता दूं। तो इस तरीके से आप लोग इसको प्रिंट करेंगे। देखिए
तरफ देख सकते हैं कि प्रिंट आपका किस तरीके से दिखाई पड़ रहा है, मतलब ग्लास के अंदर आप देख पा रहे होंगे कि अंदर से भी कितना बढ़िया आपको प्रिंट दिख रहा है। यहाँ पर ये देखिए, देख पा रहे होंगे। इस तरीके से हर बार ये आपको।
डिजिटल ग्लास के अंदर आपका फ़ोटो देखिए टाइमिंग इसका पूरा होने वाला है। अब हम लोग इसको जो है निकालने वाले हैं। तो ये देखिए टाइमिंग बीप की आवाज़ कर दिया मशीन। मशीन को हम लोग पहले ऑफ कर देंगे इस तरीके से, ये देखिए, और हम लोग इसको अब निकालेंगे मग को। ये देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया प्रिंट आपको अंदर भी दिखाई पड़ रहा होगा, आप देख सकते हैं। ये देखिए, देख रहे हैं कितना बढ़िया प्रिंट अंदर आपको दिख रहा है। यही प्रिंट आपको बढ़िया बाहर दिखेगा। फ़ोटो की क्वालिटी आप देख पा रहे होंगे कि इसमें कोई अंतर नहीं है। चलिए हम लोग इसको हटा करके देखते हैं पहले प्रिंट आउट को ध्यान से, चूँकि मग आपका हीट है बहुत, इसे आपको लोगों को ध्यान से करना है इसको। ये देखिए, ये देख सकते हैं आप, ये देखिए कितना बढ़िया प्रिंट आया हुआ है, देख पा रहे हैं आप लोग, ये देख रहे हैं। ये देखिए ये जो लिखा हुआ है आपका हैप्पी बर्थडे, देख रहे हैं कितना बढ़िया प्रिंट आया हुआ है आप लोगों का ग्लास के ऊपर, ग्लास वाला मग अंदर भी आप लोग देख पा रहे होंगे कितना बढ़िया प्रिंट आपको दिख रहा है, देख रहे हैं। ये देखिए इस तरीके से आप लोग इसको प्रिंट कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप लोग पुराने हैं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मैं आप लोगों के लिए इस तरीके के नए नए वीडियोज़ लेकर के आता रहूं और आप लोगों को प्रिंटिंग का आइडियाज़ देता रहूं।
कस्टमर को इस तरीके से इजली इसको आप सेंड कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरीके से करने के बाद इस बॉक्स के अंदर पैक कर देंगे इसको, और ये आपका बॉक्स इस तरीके से तैयार हो जाता है। ये देखिए।